अरे, आधार कार्ड निकाला था क्या इसमें से? अरे, दो मिनिट तसली कर लो, सब ला रही हूँ. एक कागज नहीं मिलता अपनी जगे. ये लो. दो घंटे पहले पहुंचना है एरपोर्ट? हाँ, तो सब कुछ तो तयार है, चलो निकलते हैं. निकलते हैं? हाँ, हाँ, और क्या? तुम कहाँ जाओगी? जहां तुम जाओगे, वहां मैं जाओगी. एक आदमी की परमीसन है बस. देखो, ज्यादा पागल बनाने की जुरूत नहीं है. लेटर मैंने भी पढ़ा है. और उसमें साफ साफ लिखा है कि शादी चुदा अपने जोड़ा ले जा सकते हैं. हाँ, लेकिन मैं लेकर नहीं जाओँगा तुम्हें. क्यूँ? तुम्हें क्या लगता है? मैं उड़ते जहाद से कूच जाओँगी क्या? अरे, पकवास मत करो. पकवास मैं कर रही हूँ. अपने खर्चे पर तो कहीं ले जाने से रहे. अब सरकारी खर्चे पर लेकर चलो. उप मुख्यमंत्री आवाज जाना है, तुम्हारे मायके नहीं जाना है. हाँ, हाँ, पता है, कहाँ जाना है. और तुम्हें एक बात ध्यान से सुनलो, मेरे मायके वालों की तुलना हर जगा से मत किया करो. करना कौन चाहता है, लेकिन तुम अपना मायका याद दिलाए बिना कहाँ चैन लेती हो? मुझसे भातवात होता. भावीची, वो दालचीन नहीं घत्म हाँ, कहीं जाने की तैयारी हो रही है? बुरा मत मानना मालती, लेकिन तुम न किसी बिल्ली से कम नहीं हो. जब जब किसी शुब काम के लिए दिख ले, तब ही रस्ता काटती हो. अरे घर आये महमान से कोई ऐसे बात करता है? ठोड़ी है भाई साब, महमान कहके अब और बेज़िती ना करे, पहले ही भावी ने बहुत कर दी है. लो, अब दिल पे लग गई तुम्हारे मालती, यही तो दिक्कत है आज की जमाने की, कुछ भी समझाने निकलो, तो समझना तो वही बात तो मैं तुम्हे समझाना चाहरा हूँ कि मुव बंद करके आराम से घर में बैठो. अच्छा, इसका मंतर सच में कही जाने की तयारी है? हाँ, ओप मुख्य मंत्री को विभाव की तरफ से आम देने जा रहे हैं यह, साथ ले जाने को बोला तो भड़कने लगे पर यह काम तो डाकिये का नहीं होता? महले वाले तुम्हें ऐसे ही मनबुद्धी नहीं कहते हैं मालती? क्यों? मैंने क्या किया? अरे तुम मेरी तुलना एक डाकिये से कर रही हो? मैं एक ग्राम विकास अधिकारी हूँ, पच्पा नजार कमाता हूँ, टाटा सूमो से चलता हूँ दफतर में लोग थर-थर कांपते हैं मुझसे हाँ, हाँ, आप तो मंगल ग्राह पेपी सबको पता चल गए कि तुम्हें ग्राम विकास अधिकारी हो और वैसे भी महले वाले तुम मुझे भी नक्चडी कहते हैं, तो मालती क्या मैं नक्चडी होगी, पता, पता मैं नक्चडी होगी बिल्कुल नहीं भावी, आप तो बस थोड़ी सी घमंडी हो अरे ये पंचायत बंद करो और किचन में जाकर मेरी लिए कुछ खाने पीने का पैक कर दो हाँ हाँ भावी कर दो, सुना है जहाज का खाना बड़ा महंगा होता है, और भाई सब तो वैसे भी बड़े गंजूस है महंगा हो या सस्ता, मैं नहीं जानती, तुम मुझे साथ लेके चलोगे, तभी कुछ पैक करके दूगी कोई दुरगटना हो गई तो भावी, सारी जिंदगी के लिए भूगतना पड़ेगा, मेरे फूफा जी गए थे बुआ से लड़कर, 37 साल हो गए, अब तक नहीं लोटे तो तु यहां पे क्यों बैठी है, चली क्यों नहीं जाती उनको ढूणने, वैसे भी तो छज्जे पे लटकी लोगों कुन निहारती जो रहती है नागलन रहती है बुआ, सुना है बहुत दूर है दूर तो लखनव भी अगर टाइम से ना निकला जाये तो, इसलिए आखरी बार कह रहा हूँ, किचन में जाओ, इनको दे दो दालचीनी और मेरे लिए कुछ खाने पीने का पैक कर दो मैं भी आखरी बार कह रहे हूँ, कि अगर मुझे लेके जाओगे, तब ही कुछ पैक करके दूँगी अरे क्या, आप लोग भी सुभा सुभा कुत्ते बिली की तरह लड़ रहे हो तो तुम बंदरिया बनके बीच में क्यों बैटी हो, दालचीनी लो और जाओ अपने गर जब मैं यहाँ बैटी हूँ, तो तुम्हें लेडिस से भहस करने की क्या जूरत है क्या मतलब भावी? देखो मालती, मतलब साफ है, सुभा से पहली है हमारे बीच में बहुत महाभारत हो चुकी है अब तुम यहाँ आके अपने टांग मत पसाओ लो मैं क्या टांग फसा रही हूँ, अच्छा जमाना आगे है, लोगों के यहाँ हालचाल पुछने हो, यह भी निभाता इनको हालचाल लेने नहीं, दालचीनी लेने आई थे तुम मालती और यह तो पहली बार है कि तुम पोच रही हो, वरना तो खुझ से जाके डबा खोलके ले रही जाती हो पहले की बात और थी भावी, आज जो आपने भाई साहब के सामने मुझे खारी खोटी सुनाई है ना, उसके बाद तो मैं भूल कर भी आपके यहाँ समान लेने नहीं आऊँगी अरे तुम मत आना, सुना किसको रही है, वैसे भी तेरे ना आने से हम दोनों की सेहत में फरक नी पढ़ रहा, क्यों जी? आज मैं एरपोर्ट जा पाऊंगा या नहीं, साहब साहब बता दो तुम अरे आप कौन से कम हैं भाई साहब, क्यों होड़ों के बीच में बैठे बाते सुन रहे हैं, निकलना काम से निकलिए हरे ऐसे कैसे निकली है, और तुम होती कोन हो, मेरे पती को घर से भाहर निकालने वाली, सुबह पात बज़े से इनके पीछे पड़ी हो, यू मुझे ले जाने के लिए, और तुम कह दो पूरे महले में, कि मैं और मेरा पती, उप मुख्यमंत्री को आम देरे जारे, वो भी हवाई जहाद से, हवाई जहाद से जाओ, चाहे रॉकेट से, मैं तो फिर भी यही कहूंगी, कि ये काम तो डाकिये का है, हाँ तो तुम्हारे हीरालाल कौन से जिले के CMO लग गए, CMO का ड्राइवर भी CMO जितनी पावर रखता है भाई साहाब, कई दफा तो वही साइन कर होंगी, पर दूंगी नहीं, हम, stand up, भाई सब, भाई सब क्या करेंगे, मैंने का खड़ी हो, राच से, मेरे घर में आने की हिरमत मत करना, चल जाए यहां से, हरुक, ये कडोरी लेके कहां जा रही है, जब भी आती है, मेरे बरतनों का सेट खराप कर देती है, इसको भी रख सदिकारी को डाकिया बोलके चली गई, तुम तो रहने ही दो, जब कहती हूं भारवाले दर्वाजे पर कुंडी लगा के रखो, लेकिन नहीं, खुला ऐसे छोड़ रखा है, जिसे कोई गुर्दवारा हो, गुरुदवारा तो है ही, लोग कटोरी, गिलाज, जब्बे, बर आस तो आने वाले हो नहीं, किसी भी शादी पार्टी फंक्शन में लेके जाने को बोलो, तो गुब्बारे की ताया मूह फुला लेते हो, अपनी बेजती करवाने ले जाओं किया, तो मैं अपने साथ की जो मिले वो कहे, किसनी लड़ाकू बीवी है, ये सही है, तुम चौ जोगा, हाँच पापा से बोल के, ये सारा का सारा माम नहीं रफा दफा कर दूगी, बहुत हो गया, ये आत्मी मुझे कभी भी छोड़के चला जाता है, पापा को बताओंगे, सुरे प्रत अपसे, अलो, अरे मेरी टिकट तो नहीं चूटी है, महाँ पे, चूटी तो है, पर दूगी में एक शर्थ पर, हाँ हाँ आज आओ तुम, बेताल बनके सवार रहोगी मेरे सर पे, जब तक जीऊंगा तब तक जेल ना पड़ेगा तुमें, वो तो है, ठीक है, झू़ेंगा, का झू़ेंगा।